मार्केट में दिख रही है हरियाली। बिटकॉइन चल रहा है बावन हज़ार तीन सौ पे और यहाँ पे ऑल्ट कॉइन्स में काफ़ी अच्छे मूव पिछले कुछ दिनों में लोड हो रहे हैं। शायद आप में से कई लोगों के कुछ ऑल्ट कॉइन पंप्स मिस हो गए होंगे। पास्ट में शायद कुछ लोगों से सात डॉलर पे Solana मिस हो गया होगा और रियलाइजेशन हुई होगी हंड्रेड डॉलर पे। तो घबराने की कोई बात नहीं है बिकॉज आज की वीडियो में हम एक ऐसे कॉइन की बात करेंगे जो एग्जैक्टली Solana जैसा प्ले हो सकता है और क्यों हो सकता है, इसका रीज़न मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। यहाँ पे जो हाइप है कॉइन की वो ज़ीरो है, इकोसिस्टम को हम चेक कर लेंगे, स्टैट्स हम कॉइन के देख लेंगे और सबसे मेन चीज़ जो है वो है चार्ट और स्ट्रैटेजी और टारगेट्स, जो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। वीडियो होने वाली है बहुत बहुत छोटी, ताकि कम समय में मैं आपको एक ऐसी इन्फॉर्मेशन दे सकूँ जो आप अपने पोर्टफोलियो ग्रो करने में काम में ला सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी आपसे, जब आप ये वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा ताकि ये चैनल धीरे धीरे करके ग्रो हो सके। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर आपने कभी भी फ़ायदा बनाया हमारी वीडियो से तो आज की वीडियो का लाइक टारगेट रखेंगे सिर्फ और सिर्फ वन थाउजेंड लाइक्स का। और काफ़ी सारे लोग यहाँ पे वीडियो में नए भी होंगे, बट आज के बाद वो हमारी वीडियो को इग्नोर नहीं करेंगे। सो ऑब्वियसली बात है, अगर आप चैनल पे नए हैं तो आपको कैसे पता कि is this the best cryptocurrency YouTube channel और नॉट, तो उसके लिए आप जाकर देख सकते हो हमारी पास की वीडियोस। और मैंने आपको बोला कि एक कॉइन है ज़ीरो हाइप में, तो जहाँ पे कम हाइप होती है ना वहीं पे फ़ायदा ज़्यादा बनता है। और ऐसा ही एक कॉइन मैंने बताया था चार हफ्ते पहले अपनी वीडियो में, ठीक है, जिसका नाम है टाओ। और यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने क्लियर यहाँ बाइंग प्लान दिया था, आप ये वीडियो भी देख सकते हो जाके। और यहाँ पे मैंने बताया था कि कैसे आप एक अच्छी बाइंग स्ट्रैटेजी लगा के यहाँ पे इस ब्रेकआउट को कैच कर सकते हो। तब ये कॉइन था टू सिक्सटी फोर डॉलर्स पे। आज की डेट में अगर आप टाओ को देखते हो तो छः सौ पचास डॉलर पे चल रहा है। और आज का कॉइन भी ऐसी एक परफॉर्मेंस दे सकता है, एक ब्लू चिप कॉइन है, तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। यहाँ पे अगर आप चैनल पे नए हो तो ऑब्वियसली आप TELEGRAM पे भी नए होगे, तो TELEGRAM का ऑफिशियल लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। नाइनटीन्थ को एक नया कॉइन लॉन्च हो रहा है जिसकी बाइंग स्ट्रैटेजी मैं आपके साथ शेयर करूंगा, जैसे कि पास्ट में मैंने सेलेस्टिया और बहुत सारे कॉइन्स की करी है। आप जाके TELEGRAM का रिजल्ट देख सकते हैं। जितने भी अपकमिंग न्यू कॉइन्स आएंगे जिन पे मैं बुलिश होऊंगा उनकी बाइंग स्ट्रैटेजी मैं आपके साथ हमेशा शेयर ज़रूर करूंगा। और यहाँ पे आप अपनी रिसर्च भी बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं, जहाँ पे आपको मिल जाएगी 27 अपकमिंग जेम्स की लिस्ट। जब भी ये आएंगे तो आपके साथ प्लानिंग ज़रूर शेयर करी जाएगी। देखिए अब बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि जब पंप हो जाती है ना चीज़ तो वहाँ पे हाइप हो जाती है, हर जगह वीडियोज़ आने लगती है, हर जगह पे आपको ट्वीट्स दिखने लगते हैं अगर आप TWITTER यूज़ करते हैं, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे एक एग्जांपल मैंने दिया कि पाल अब ट्रेंडिंग हो रहा है, बट पाल एआई को मैंने अपने प्राइवेट सर्कल में 14 सेंट्स पे ब्रेकआउट को पकड़ा था, 82% अप है मेरी एंट्री से, और अब लोगों का यहाँ पे ध्यान जाना चालू हो गया है। तो अगली बार से कहीं भी आप क्रिप्टो में ट्रेड कर रहे हो तो कोशिश करो कि आप ब्रेकआउट को कैच करो इंस्टेड ऑफ कि आप ब्रेकआउट के बाद एंट्री ले रहे हो। आज मैं आपको एक ब्रेकआउट दिखाने वाला हूँ और यहाँ पे TWITTER पे अगर आप नए हो तो अकाउंट ज़रूर बनाओ, नीचे दिया गया है मैंने अपनी प्रोफाइल का लिंक, वहाँ पे फॉलो ज़रूर करो बिकॉज TWITTER पे मैंने आजकल काफ़ी सारे चार्ट शेयर करने चालू कर दिए हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे कॉइनबेस का चार्ट चालू चा-, शेयर किया था आपके साथ, एंड अगर आप देखेंगे तो एक्सटेंसिव ग्रोथ यहाँ पे दिखी है। और अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे काफ़ी सारे लोग हैं जो काफ़ी सपोर्ट भी करते हैं, तो थैंक्स टू यू ऑल। और यहाँ पे इस भाई को याद है कि मैं एक डॉलर पे बार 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 वीडियो बनाता था रेंडर की, कि आप रेंडर ले सकते हो, और काफ़ी लोगों को बोरिंग लगती थी, पर जिन भाइयों ने ध्यान दिया, जिन बहनों ने ध्यान दिया, उनको काफ़ी अच्छा फ़ायदा हुआ। तो वीडियो को अगर एंड तक देखेंगे तो आपको मैं पूरी रिसर्च दूंगा और मेन पार्ट इस वीडियो का चार्ट है, तो ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं होगी। आज के कॉइन का नाम है पॉलीगॉन। अब बहुत सारे श्रीमान या श्रीमती यहाँ पे वीडियो को बंद करके और सीधे जाके पॉलीगॉन में अपने लाखों करोड़ों रुपए घुसाने को तैयार हैं, पर ये होती है गलत स्ट्रैटेजी, बिकॉज आपने नाम सुन के अगर पैसा लगा दिया तो आपको स्ट्रैटेजी तो समझ ही नहीं आई दोस्त। और सिर्फ कॉइन में पैसा लगाने से पैसा नहीं बनता है, बहुत एक्सटेंसिव नॉलेज आपको चाहिए चीज़ों की, वो मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो हम बात करते हैं पॉलीगॉन की, तो पॉलीगॉन चल रहा है 93 सेंट्स पे, और ये कैसे अगला SOLANA बन जाएगा यार, कम ऑन। यहाँ पे मार्केट कैप देखिए कितनी ज़्यादा है। आएंगे ऐसे कमेंट, मुझे पता है कि लोगों की जो थ्योरी है वो थोड़ी सी अलग है। सो यहाँ पे लोग बोलेंगे इतनी ज़्यादा मार्केट कैप 8.6 बिलियन डॉलर की मार्केट कैप से ये 7 से 100 SOLANA गया था, ये थोड़ी इस हिसाब से पंप होगा। तो जब हम SOLANA का चार्ट देखते हैं, हम जाते हैं मार्केट कैप पे, so this was the bottom with seven, uh, और सिक्स, सिक्स, uh, बिलियन डॉलर्स, और ये था यहाँ पे रिसेंट टॉप, लोकल टॉप बोलेंगे, टॉप तो नहीं बोलेंगे इसको, 48 बिलियन डॉलर्स पे। सो जब SOLANA में हो सकता तो पॉलीगॉन में क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि आपको ऐसी फीलिंग ही नहीं आ रही। और जब SOLANA 7-8 डॉलर पे था तब भी किसी को फीलिंग नहीं आ रही थी। यहाँ पे बहुत सारे इवेंट्स हैं जो मैं पास्ट वीडियोस में बता चुका हूँ, जैसे कि इथीरियम का एक नया अपग्रेड आ रहा है जो कि लेयर 2 सेंट्रिक है, तो वहाँ पे लेयर 2 की जो, अ, मैं बोलूँगा कि, अ, ट्रांजैक्शंस हैं वो काफ़ी सस्ती हो जाएंगी। तो ये इवेंट ये, ये पॉलीगॉन को काफ़ी अच्छा एक पुश दे सकता है। और सेम वाइब्स हैं, जैसी वाइब्स SOLANA में थी ना, किसी को इंटरेस्ट नहीं था, जीरो हाइप थी, जीरो सब कुछ था, वैसी ही वाइब्स यहाँ पे पॉलीगॉन में है। SOLANA बहुत अच्छा कंसोलिडेट हुआ था, उसके बाद एक मैसिव पंप आया था, और यहाँ पे मैटिक भी बहुत अच्छा कंसोलिडेट हो रहा है, एक मैसिव पंप की तैयारी कर रहा है। इसके अलावा अगर हम देखें, अगर आप देखेंगे पॉलीगॉन को, तो पॉलीगॉन का जो इकोसिस्टम है ना, इट इज़ द ग्रेटेस्ट और we can say biggest and most successful ecosystem in crypto space. तो यहाँ पे आप देखोगे, अगर मैं अभी पूरा एक्सप्लेन नहीं करूँगा क्योंकि वीडियो रखना चाहता हूँ मैं छोटी, और यहाँ पे अगर आप पॉलीगॉन का इकोसिस्टम देखोगे तो बड़े बड़े brands, whichever web two big brand is coming in the market is using Polygon, so you should not ignore it. ठीक है, ये सारी चीज़ें fundamentals and all is very good, but अब यहाँ पे मेन चीज़ की बात करते हैं जो कि है पॉलीगॉन का चार्ट। सो यहाँ पे अगर आप पॉलीगॉन का चार्ट देखते हो तो बहुत सारी एक्साइटिंग चीज़ें हैं जो मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ठीक है, सबसे पहली चीज़ क्या है, यहाँ पे थोड़ा सा टाइम चार्ट को हम ज़्यादा देंगे, इसलिए हमने फंडामेंटल्स पे कम टाइम दिया, राइट। अब most of people will say कि यहाँ पे बन रहा है डबल बॉटम, ठीक है, दिस इज डबल बॉटम, ये रही नेकलाइन पर, नेकलाइन तक जाता है अगर ये प्राइस तो हमारे ब्रेकआउट लेवल से, ब्रेकआउट लेवल बताता हूँ 1.03, ठीक है, तो 1.03 से 50% का ऑलमोस्ट पंप हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, 50% तो कम हो गया, सोलाना की बात तो हुई थी भाई बहुत ज़्यादा, आपने तो बोला था कि सोलाना जैसा पंप आएगा, आएगा, बट आपको सेफ रहना ज़रूरी है अपनी कैपिटल को। अगर आप अपनी इन्वेस्टमेंट पर 50% बना रहे हो और वहाँ पे आपने अपनी कैपिटल फ्री कर ली तो कितना अच्छा रहेगा, ठीक है। आपने फॉर एग्जांपल हज़ार डॉलर लगाए और आपके हज़ार के पंद्रह सौ हो गए, तो आप हज़ार निकाल के पॉलीगॉन को 500 से, या मैं बोलूँगा जो पाँच सौ डॉलर का आपका प्रॉफिट है उसको आप होल्ड कर सकते हो for the long long period of time. But अब यहाँ पे थोड़ी सी गेम चेंज हो गई है। गेम क्या चेंज हो गई है, now we are in bull run. So आप अगर चाहते हो तो होल्ड भी कर सकते हो। कुछ कॉइन्स अब मैंने book, book your profit strategy जो है, होल्ड योर प्रॉफिट स्ट्रैटेजी बंद कर दी है। एक साल हमने बहुत किए, बहुत कॉइन फ्री किए, अब हम नहीं कर रहे हैं, ठीक है। एक चीज़ मैंने आपको दिखा दी डबल बॉटम, ठीक है। दूसरी चीज़ दिखाता हूँ, यहाँ पे आपको दिख रही है एक वाइट कलर की ट्रेंड लाइन। अब यहाँ पे इस वाइट कलर की ट्रेंड लाइन पे हो क्या रहा था, अभी हम वीकली टाइम फ्रेम पे देख रहे हैं, फिर हम देखेंगे थ्री डे टाइम फ्रेम पे, फिर हम देखेंगे वन डे टाइम फ्रेम पे, और वीडियो को करेंगे एंड। और वीडियो के एंड से पहले पहले मैं आपको स्ट्रैटेजी भी बता दूंगा कैसे आप मनी को सेफ रख सकते हो। सो यहाँ पे इस ट्रेंड लाइन से एक रिजेक्शन, यहाँ पे इस ट्रेंड लाइन से दो रिजेक्शन, एंड यहाँ पे इस ट्रेंड लाइन से तीन रिजेक्शन हमें देखने को मिली। सो यहाँ पे एक मेजर मेजर रेजिस्टेंस है इस ट्रेंड लाइन की, राइट। बट अब यहाँ पे वीकली में पॉलीगॉन ने इस ट्रेंड लाइन को जो है कर दिया है क्रॉस, और इसके ऊपर क्लोजिंग हमें चाहिए। सो क्लोजिंग कैसे मिलेगी भाई, जब ये वीकली कैंडल क्लोज होगी दो दिन तेरह घंटे बाद। बट यहाँ पे एक छोटी सी प्रॉब्लम मैं आपको बता देता हूँ, सारे एस्पेक्ट मैं आपको बता के चलूँगा। ये जो ट्रेंड लाइन है ये हो सकता है ना ऐसे रिटेस्ट भी ले लें, ठीक है। सो यहाँ पे हम हमेशा पार्शियल एंट्रीज बना के चलेंगे। वो ट्रेंड लाइन है, देखो अभी वैसे मार्केट इतने पावर में चल रही है कि रिटेस्ट आता ही नहीं है, तो मैं उसके लिए बताऊंगा आपको कि कैसे आप रिटेस्ट के लिए भी बच सकते हो और आप एक अच्छी एंट्री बना सकते हो। ये तो बात हो गई ट्रेंड लाइन की, ये बात हो गई सपोर्ट की कि एक मेजर सपोर्ट एरिया से यहाँ भी नीचे ट्रेंड लाइन है और पॉलीगॉन ने सपोर्ट ले लिया यहाँ पे एक बार, मेजर मेजर ट्रेंड लाइन है, ठीक है। तो यहाँ पे एक बार सपोर्ट लिया, यहाँ पे दो बार सपोर्ट लिया, एंड पैटर्न भी कुछ सेम सा ही बन रहा है। आप यहाँ देखोगे तो एक रेंज थी, यहाँ ब्रेकआउट आया, देखो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये थी रेंज और ये था ब्रेकआउट, ठीक है। अब यहाँ पे ये था पंप, ये रही रेंज और ये चाहिए हमें ब्रेकआउट। तो इस ब्रेकआउट को आप पकड़ोगे तो अच्छा एक फ़ायदा आप यहाँ पे बना सकते हो पॉलीगॉन में, राइट। सो अब हम यहाँ पे सारी चीज़ें इसके बिहाफ पे हम डिस्कस कर चुके हैं। अब हम बात करेंगे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ की जिसके थ्रू मैं काफ़ी TRADING करता हूँ, विच इज़ द स्नाइपर, जो नीचे आपको एक कस्टम इंडिकेटर दिख रहा है, ठीक है। सो यहाँ पे स्नाइपर क्या शो करता है मैं आपको दिखाता हूँ। What is the sniper showing. So sniper में ऐसा क्या हो रहा है कि मैं बोल रहा हूँ कि स्नाइपर बुलिश है, तो ये आपको इस वीडियो में समझ आ जाएगा, ठीक है। स्नाइपर की इंडिकेशन मैं आपको दे रहा हूँ, ये एक कस्टम इंडिकेटर है जो अभी तक लॉन्च नहीं हुआ पब्लिकली, बट जल्दी ही लॉन्च होगा आपके लिए। लेवल्स मैंने हटा दिया ताकि थोड़ा क्लीन रहे, मैं आपको समझा पाऊँ। सो अब मेरा बुलिश सिनेरियो क्या है स्नाइपर पे, मैं कब बुलिश होता हूँ। ये जो नीचे आप क्लाउड देख रहे हो, I call this gun powder, ठीक है। एंड ये जो लाइन्स आप देख रहे हो, तो मुझे क्या चाहिए कि रेड लाइन Green line above the white line, this is my bullish scenario, right. So last time जब ऐसा हुआ था तो यहाँ हुआ था, this was the point, let me mark it for you. फिर मैंने यहाँ पे मार्क भी कर दिया कि भाई ये था बुलिश सिनेरियो। अब बुलिश सिनेरियो के बाद हुआ क्या था, अभी चार्ट पे तो नहीं मार्क किया मैंने, सिर्फ इंडिकेटर को देख के मार्क किया, राइट। अपने कस्टम इंडिकेटर को देख के अपना बुलिश सिनेरियो मार्क किया कि हाँ भाई यहाँ मेरा बुलिश सिनेरियो हो गया, यहाँ पे मैं बुल हूँ। तो अब मैं बुल हो गया, उसके बाद चार्ट ने क्या किया, पंप दिया, राइट। अब यहाँ पे सेम बुलिश सिनेरियो मुझे वन वीक टाइम फ्रेम में बनता दिखता है। Red line is above the green line, but अभी गन पाउडर नहीं आया, गन पाउडर भी आने वाले टाइम में आ सकता है अगर बिटकॉइन अपनी ऐसी तैसी ना कराए। सो यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान देंगे, थ्री डे टाइम फ्रेम पे भी गन पाउडर आने वाला है। सेम चीज़ आपको दिख रही है, थ्री डे टाइम फ्रेम पे यहाँ पे क्रॉस था, let me show you again, ठीक है, यहाँ पे क्रॉस था, ये था हमारा बुलिश सिनेरियो, नीचे देख सकते हो आप, ये देखो दोबारा दोबारा आपको दिखाऊंगा मैं ताकि आपको समझ आए ये चीज़। यहाँ पे ग्रीन लाइन ने क्रॉस किया था व्हाइट लाइन को, गन पाउडर ने साथ दिया, and this was the pump, this was the pump. कितना पंप था भाई, इस कैंडल को छोड़ देते हैं, अगली कैंडल से करते हैं। तो 62% का पंप था, मैं आपको यहाँ 52% का सीधे सीधा 50% का टारगेट दे रहा हूँ, रियलिस्टिक टारगेट। वहाँ पे अपना प्रॉफिट बुक करें, प्रॉफिट को करें होल्ड। यहाँ पे जो ब्रेकआउट पॉइंट है 1.03 का रहेगा। डेली टाइम फ्रेम में एक और बार देखेंगे चीज़ को। सो डेली टाइम फ्रेम में भी कंडीशन हमारे फेवर में है। तो मैटिक पे पूरा ध्यान रखिएगा, 1.03, 1.04 के ऊपर डेली क्लोजिंग आपको मिलती है, तो एक अच्छा ट्रेड आप बना सकते हो। यहाँ पे किसी का ध्यान नहीं है, हाइप नहीं है, लोग ऐसा सोच चुके हैं कि मैटिक एक डेड कॉइन है, बट डेवलपमेंट वाइज मैटिक एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग कॉइन है। अब बात आती है कि भाई अगर ब्रेकआउट की जगह फेकआउट हो गए तो हम कैसे बचें, उसके लिए हम यूज़ करते हैं दोस्त पोजीशन साइजिंग। तो आप कभी भी कोई एंट्री लेते हो, कोई इतनी मेहनत करता नहीं है अपनी वीडियो में, ये सब चीज़ें बताता नहीं है क्योंकि टाइम वेस्ट होता है, पर इस टाइम वेस्ट से काफ़ी सारे लोगों के पैसे बचे हैं और इस टाइम वेस्ट से बहुत सारे लोगों ने पास्ट में पैसे बनाए भी हैं, ठीक है। सो यहाँ पे मैं इसको कर देता हूँ डिलीट, एंड यहाँ थ्री डे टाइम फ्रेम पे हम देखेंगे चीज़ों को, ठीक है। तो मैंने आपको बोला कि इस ब्रेकआउट पे आपको एंट्री लेनी है। अब आपके पास हो सकता है आपके कैपिटल के हिसाब से किसी के पास सौ होंगे, किसी के पास दो सौ होंगे, किसी के पास दो हज़ार होंगे, किसी के पास बीस हज़ार होंगे लगाने के लिए, राइट। सो आपको पूरी कैपिटल से एंट्री नहीं लेनी है, आपको 1.037 या 1.04 के ऊपर अपना 40% जो आप लगाना चाहते थे उसका 40% लगाना, 60% आपके पास हाथ में हो गया। अब इसमें नुकसान क्या है, नुकसान समझाऊंगा पहले, फिर समझाऊंगा फायदा। अगर यहाँ पे पॉलीगॉन स्ट्रेट अवे ब्रेकआउट देगा इस पॉइंट से तो 40% के ऊपर आप 50% कमाओगे, जबकि आपका पैसा तो हाथ में ज़्यादा था। अब इस सिचुएशन में क्या होगा कि आप जो बचा हुआ पैसा था वो कहीं और यूज़ कर लोगे, किसी और ब्रेकआउट पे यूज़ कर लोगे। मार्केट तो बहुत बड़ी है, अपॉर्चुनिटीज़ रोज़ आती रहेंगी, रोज़ मैं वीडियो बनाता रहूँगा, रोज़ आप देखते रहोगे, लाइक करते रहोगे, फ़ायदा आपको होता रहेगा, राइट। सो तो यहाँ पे आपको लॉस ये हो रहा है कि आप कम फ़ायदा कमा रहे हो, बट फ़ायदा तो कमा रहे हो। अब फ़ायदा क्या होगा, देखो यहाँ पे कमाल की बात यह है कि अगर यहाँ पे पॉलीगॉन फेक आउट देता है तो फिर आप अपना 100% जो है, इसको मैं यहाँ पे करूँगा clone, so 60% more you have in hand, 40% आप यहाँ लगा रहे हो एंड जो रेस्ट ऑफ 20% है, या स्प्रेड करके भी लगा सकते हो, तो रेस्ट ऑफ 20% है वो आप मतलब वर्स्ट केस सिनेरियो के लिए रेडी हो, आपको मार्केट हरा नहीं पाएगी। और मैं एक चीज़ बताऊंगा, एक Disclaimer दूंगा आपको इस वीडियो में, बहुत ज़रूरी है मेरे दोस्त, सुन लेना। इस वीडियो को देख के लॉन्ग शॉट मत करना। ये वीडियो मैं आपको three day time frame, weekly time frame और डेली टाइम फ्रेम का एनालिसिस दे रहा हूँ। इसको देख के आप लॉन्ग शॉट नहीं कर सकते, लॉन्ग शॉट आप कर सकते हो खुद सीख के। सो ये थी एक छोटी सी वीडियो पॉलीगॉन मैटिक पे। चार्ट पूरा सपोर्ट करता है, फंडामेंटल पूरा सपोर्ट करते हैं, हाई बिल्कुल जीरो है, लोगों को भरोसा है नहीं। सो आने वाले टाइम में हम देखेंगे क्या रहता है इसका रिजल्ट। और वीडियोस का रिजल्ट मैंने आपको पास्ट में एक ही वीडियो का दिखाया है, ऐसी कई वीडियो, हज़ारों वीडियो मैंने डाली हुई है, हज़ारों तो नहीं, हज़ार वीडियो ऑलमोस्ट डाली हुई है। सो पिछले तीन चार महीने का रिजल्ट आप चैनल पर देख सकते हो। अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को कर देना लाइक दोस्त। कल है सैटरडे, कल आएगी इस वीक की सबसे सबसे इंपॉर्टेंट वीडियो, क्योंकि सैटरडे को हम बहुत ही डिटेल्ड वीडियोस बनाते हैं। सो कल की वीडियो का वेट ज़रूर करिएगा, वीडियो को कर दीजिएगा लाइक। मिलते हैं दोबारा, ध्यान रखिएगा दोस्तों। एंड अगर आप हमारे साथ नए कॉइन्स में ट्रेड करना चाहते हैं तो Telegram ज्वाइन कर लीजिए। एंड अगर आपको यूट्यूब से हटके डेटा चाहिए जो मैं पूरे दिन अपडेट करता हूँ TWITTER पे, तो TWITTER पे ज्वाइन कर लीजिएगा। मिलते हैं दोबारा, see you again, take care.